हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे, कैसे हो आप सब लोग। फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक ड्रिंक जो बहुत ही कूल एंड काम रहेगा। गर्मियों में ये बहुत अच्छा होता है, ये एकदम रिफ्रेश कर देता है अगर आप इसको लेते हो तो। फ्रेंड्स, इसको कॉकटेल या mojito भी बोला जाता है। तो इसके लिए कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, जैसे आइस क्यूब, मिंट लीव और इसमें नींबू और आपको थोड़ा पिसी हुई चीनी की ज़रूरत पड़ेगी। और आप इसमें ले सकते हो सोडा या फिर स्प्राइट। तो फ्रेंड्स, मैंने सारी चीज़ें ले ली हैं और नींबू के मैंने क्यूब्स कट कर लिए हैं और एक नींबू को मैं कट कर लूँगी जिसका हम जूस को यूज़ करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, आधा नींबू मैं इसके अंदर यूज़ करूँगी जूस के तौर पर। तो इसको मैंने रख दिया साइड में और इसका एक पतला सा स्लाइस कट कर लिया है मैंने, जिसको मैं इसके ऊपर डेकोरेट करने के लिए यूज़ करूँगी। तो उसको स्लाइस को मैंने एक कट भी लगा लिया जिससे कि ये ग्लास पर अच्छे से टिक जाए। तो उसके बाद में रख दिया है मैंने सारी चीज़ों को साइड पर और ले लूँगी मैं एक ग्लास जिसमें बनाने वाली हूँ इस mojito को। तो एक ग्लास लेने के बाद में मैं इसमें डाल दस बारह पुदीने के पत्ते और उसके बाद में डेढ़ चम्मच यूज़ किया मैंने इसमें पिसी हुई चीनी। चीनी डालने के बाद में मैं डाल दूँगी ये आइस क्यूब। आप आइस क्यूब को क्रश करके भी डाल सकते हो, मैंने क्यूब्स यूज़ किए हैं। तो मैं आठ से दस डाल दूँगी इसमें आइस क्यूब और उसके बाद में इसमें डालूँगी मैं सोडा, जो सो उसकी जगह पर आप स्प्राइट भी यूज़ कर सकते हो। तो उसके लिए मैंने ले लिया है ये सोडा जिसका मैं यूज़ करने वाली हूँ। इसको डाल दूँगी मैं गिलास के अंदर। तो तो फ्रेंड्स, आपको एक बात ध्यान रखने की इसमें ज़रूरत है क्योंकि इसका ढक्कन एक साथ मत खोल देना, नहीं तो सारा सोडा बाहर आ जाएगा। मैंने दो तीन बार हल्का हल्का सा खोला था, तब जाके इसकी गैस रिलीज़ हुई थी। मैंने उसके बाद ही इसका ढक्कन ओपन किया था। उसके बाद डाल दूँगी मैं सोडे को गिलास के अंदर। और इसका भी आपको एक बात का ध्यान रखना है कि इसको ऊंचाई से मत डालना, ग्लास के किनारे से ही डालना, नहीं तो ये भी ग्लास के बाहर निकल सकता है। तो इसके बाद मैं डाल दिया है सोडे को मैंने ग्लास के अंदर और इसको मैं कर लूँगी मिक्स। तो मेरा ग्लास लंबा है तो मैंने चॉपस्टिक का यूज़ किया है। आप स्पून की हेल्प से इसको अच्छे से मिक्स कर सकते हो जिससे कि ये सारी चीज़ें ग्लास के अंदर मिक्स हो जाएं। इसके बाद में मैंने नींबू भी निचोड़ दिया था जो कटा हुआ रखा है, आधा नींबू इसके अंदर निचोड़ा था और ये ड्रिंक बनके रेडी हो गई है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक।